दोस्तों, waaree energies लिमिटेड की बात करें तो स्टॉक के अंदर जो गिरावट थी वो थमती हुई दिखाई दे रही है। स्टॉक ने फिर से बेहतर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। अब आप देख ही सकते हो कि आईपीओ प्राइस से स्टॉक लगभग इस समय दुगुना होता हुआ दिखाई दे रहा है। प्रॉब्लम आई थी यूएसए जब डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तरफ से जो फैसला किया कि वो आने वाले समय ग्रीन एनर्जी के जो प्रोजेक्ट है उनको बंद कर देंगे, और इससे एक बड़ा झटका लगा waaree energies को, क्योंकि waaree energies का बहुत सारा बिजनेस यूएस में भी है। लेकिन अब कंपनी को अपने और कुछ नए फैसले करने होंगे, इंडिया के बाज़ार में फोकस करना होगा। और यहाँ से काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है हमारे न्यू रिन्यूएबल मिनिस्टर की तरफ से, जो यहाँ पे एक बड़ी संभावना व्यक्त की गई है जो आने वाले समय सेक्टर में बहुत बड़ी तेज़ी ला सकती है। तो उस अपडेट को अच्छे से डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या waaree energies में आने वाले समय शानदार तेज़ी आ सकती है। वैसे यहाँ पे स्टॉक एएसएम लिस्ट से बाहर हो चुका है, ये भी इसके लिए एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है। और इसका पी रेशियो कैसा है, सबसे सवाल बड़ा यही होता है क्या स्टॉक सस्ता है या फिर महंगा, उसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले गुरुवार के कारोबार की बात करें तो देख सकते हो कि स्टॉक की शुरुआत ही पॉजिटिव हुई 2886 पर, क्लोजिंग थी बुधवार को 2878 के आसपास, परंतु इंट्राडे में 2870 का लो भी बना, यानी कुछ समय के स्टॉक आपको रेड जोन में जाता हुआ दिखाई देगा। लेकिन वहां से एक अच्छी खरीदारी लौट के आई, निचले लेवल से खरीदारी के दम पर स्टॉक ने 2966 का इंट्राडे का हाई बनाया और क्लोजिंग भी ऊपर की तरफ ही रही है 2916 पर, जहाँ पे 1.35% की तेज़ी देखने को मिली। तो कुल मिला के जो गिरावट का दौर था उस पर थोड़ा सा ब्रेक लगता हुआ दिखाई देगा। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो आईपीओ आने के बाद पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में लगातार दौड़ा स्टॉक। एक नवंबर को 2890 के आसपास था, आप देखें उसमें 15% की तेज़ी, और उसके बाद देखें तो 6 नवंबर तक स्टॉक दौड़ते हुए 4% की तेज़ी के साथ लगभग सैंतीस सौ इंट्राडे में पहुंच गया। तो आप देख सकते हो कि एक तरफा दौड़ लगाई। वैसे यह स्टॉक लिस्टिंग के बाद इंट्राडे में 2300 तक गया था, 2300 से सैंतीस सौ रुपये का सफ़र तय किया, बहुत ही बेहतर रिटर्न दिया। उसके बाद में इसमें गिरावट शुरू हुई तो तीन ट्रेडिंग सेशन में भारी भरकम गिरावट हुई और जो स्टॉक सैंतीस सौ में पहुंचा था वो देखो कि लगातार गिरा। सात नवंबर को इसमें eight point six zero percent की गिरावट हुई, तो आठ नवंबर को six point eight six percent की गिरावट, और यहाँ तक कि ग्यारह नवंबर को तो इलेवन परसेंट गिर चुका। यानी आप देख सकते हो कि ये जो गिरावट है ये करीब सिर्फ तीन ट्रेडिंग सेशन में अगर आप देखेंगे तो करीब 26 परसेंट के आसपास की गिरावट हुई और इसकी जिसकी वजह से जो स्टॉक है वो फिर से आप देखें तो आ गया अट्ठाईस सौ के आसपास। लेकिन उसके बाद अब आप देखें तो इसने पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में फिर से तेज़ी बतानी शुरू की है। बारह नवंबर से लेके अभी चौदह नवंबर तक अगर आप देखेंगे तो इस स्टॉक के अंदर लगभग यहाँ पे हमें करीब तीन साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिलेगी। तो निचले लेवल से स्टॉक फिर रिकवर होने लगा है और तीन ट्रेडिंग सेशन से इसमें पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही है। ये एक शुभ संकेत है। अब इसका ऑल टाइम लो रेंज अगर आप देखेंगे तो तेईस सौ रुपये का है और high three thousand seven hundred forty three के आसपास है। ये इसका ऑल टाइम हाई है। अभी फ़िलहाल स्टॉक उस लेवल से काफ़ी नीचे आ गया है, यानी एक तरह से एंट्री का अच्छा मौका आ गया है उन लोगों के लिए जो इसमें एंट्री करना चाहते हैं। अब यहाँ पे देखो कि स्टॉक को ए एस एम लिस्ट में शिफ्ट किया गया था, तो stage one A S M list में था, शॉर्ट टर्म लिस्ट में, और आप देख सकते हो कि यह पाँच नवंबर 2024 को इसको शिफ्ट किया गया था, लेकिन तेरह नवंबर 2024 को अगर आप देखेंगे तो ये ए एस एम लिस्ट से बाहर हो चुका है। ये एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है। दोनों एक्सचेंज ने इसको एडिशनल सर्वेलेंस मेजर से बाहर निकाल दिया है, यानी अब एक तरह से इसको फ्री कर दिया गया है। अभी फ़िलहाल स्टॉक को लेकर कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, जो पिछले दिनों बहुत ज़बरदस्त उठापटक देखने को मिली, जिसकी वजह से इसको ए एस एम लिस्ट में शिफ्ट किया गया था, लेकिन अब उसको ए एस एम लिस्ट से बाहर कर दिया गया है, यानी आने वाले समय इसमें अब नॉर्मल ट्रेडिंग हो पाएगी, कोई चिंता की बात नहीं है। तो तेरह नवंबर को ये ए एस एम लिस्ट से बाहर आ चुका है। अब एक बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। अब आप देख ही सकते हो कि waaree energies का यूएस में बहुत सारा बिजनेस है और यूएस प्रेसिडेंट ने कहा है कि वो आने वाले समय रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट उनको रोक देंगे, उसके लिए जो सब्सिडी देते हैं वो भी रोक देंगे, जिससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हुई है waaree energies ऐसी कंपनियों के लिए। लेकिन अब सरकार ने बड़ा फैसला किया है, यहाँ पे सरकार एक टास्क फोर्स का गठन करेगी जिसके माध्यम से 2030 तक 500 गीगावाट की कैपेसिटी को पाने का लक्ष्य पूरा किया जा सके। तो देख सकते हो कि हमारे रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर प्रहलाद जोशी की तरफ से जो बड़ा बयान निकल कर आया है कि सरकार जो अपना गोल सेट किए हुए 500 गीगावाट का 2030 तक, उसको अचीव करने के लिए पूरी तैयारी कर चुकी है। तो हमारे रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर प्रहलाद जोशी ने यहाँ पे ऐलान किया है कि एक डेडिकेटेड टास्क फोर्स तैयार की जा रही है। जो ये फोर्स होगी ये 500 की गीगावाट की कैपेसिटी को 2030 तक किस तरह से पाना है उस पर उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए काम करेगी। इसके लिए ministry of new renewable energy और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के साथ कोलेब्रेशन करके आप देखिए इस टास्क फोर्स का गठन करेंगे। तो देखो कि दो दिन का चिंतन शिविर का जो इवेंट हुआ था भुवनेश्वर में, उस उड़ीसा में, उस दौरान हमारे यूनियन मिनिस्टर की तरफ से कहा गया है कि हमें आने वाले समय करीब 288 गीगावाट की इंस्टॉल कैपेसिटी को और पाना है आने वाले छः सालों में, और उसके माध्यम से अगर आप देखेंगे तो करीब बयालीस लाख करोड़ के निवेश की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके लिए पूरी प्लानिंग की जा रही है। और उसमें देखो कि ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर का सारा कामकाज करना है।
तो 42 लाख करोड़ रुपए के निवेश की जरूरत पड़ेगी। सबको मिलके जो इस सेक्टर से संबंधित जो आज चैलेंजेस है उसको कंप्लीट करना होगा, उनसे बाहर निकलना होगा। तो इस इवेंट के दौरान 117 इंडस्ट्री लीडर्स और 67 रिप्रेजेंटेटिव अलग-अलग स्टेट के, उन्होंने जो पी एस यूज कंपनियाँ और इस दूसरे और भी जो बहुत सारी रिन्यूएबल सेक्टर से संबंधित कंपनियाँ, उन्होंने हिस्सा लिया और इस इवेंट के माध्यम से किस तरह से आगे का रोड मैप तैयार करना उसके ऊपर उस सेटिंग की गई, उसके लिए कोशिश की गई। तो पंचमित्र एक गोल सेट किया गया है, जो इस गोल के माध्यम से 500 गीगावाट की कैपेसिटी को पाने का लक्ष्य रखा गया है। तो सरकार और प्राइवेट प्लेयर दोनों मिलकर कदम से कदम मिला के ही इस सेक्टर में आगे बढ़ा जा सकता है और जो गोल है उसको अचीव किया जा सकता है। सरकार इसके लिए फोकस करिए, सरकार इसके लिए अपनी तरफ से बहुत सारी सब्सिडी भी देने का ऐलान कर चुकी है। यहाँ पे इसके लिए पावर परचेस एग्रीमेंट साइन किए जा रहे हैं ताकि जो ग्रीन एनर्जी के माध्यम से बिजली बने उसको अलग-अलग स्टेट को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके। इसके अलावा यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी परचेस ऑब्लिगेशन भी लागू किया गया, आरपीओ, जिसके माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस किया जा सके। सबसे बड़ी बात है कि सरकार ग्रीन हाइड्रोजन बनाने के ऊपर फोकस करिए। ये ग्रीन हाइड्रोजन जो प्रोडक्शन होगा यह एक्सपोर्ट किया जाएगा विश्व के अलग-अलग देशों में, जो आने वाले समय देश का नया फ्यूल होगा जो पेट्रोल डीजल की जगह लेगा और सारी इंडस्ट्रीज इस ग्रीन हाइड्रोजन के माध्यम से अपना काम आगे बढ़ा पाएगी, चाहे वो स्टील इंडस्ट्रीज हो, फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज हो। तो अब आप देख सकते हो कि ये काफ़ी बड़ा एक फैसला है जिससे आने वाले समय waaree energies के लिए भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है। waaree एनर्जी इंडिया के बाज़ार में आप अपने कारोबार को आगे बढ़ा पाएगी। सोलर मॉड्यूल्स के ऊपर सरकार पीएलआई स्कीम भी ला चुकी है और इसीलिए आप देख सकते हो कि आने वाले समय इसका बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। यहाँ तक कि पीएम हर घर मुफ्त बिजली योजना शुरू की गई है जिसके माध्यम से सोलर रूफटॉप लगाए जा रहे हैं। ऐसे में इस सेक्टर से संबंधित कंपनियों के लिए अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी है और आने वाले समय देख सकते हो कि इसका फ़ायदा पूरा का पूरा waaree energies उठा सकता है। तो waaree energies आने वाले समय बेहतर कर सकता है। अब सवाल निकल के आता है क्या स्टॉक महंगा है या सस्ता है, तो वो पता चलेगा इसके पी रेशियो से। तो पेयर कंपनियों में देखें तो सबसे ऊपर कंपनी आपको सीमेंस दिखाई देगी जिसकी प्राइस 6736 की है और इसका पी रेशियो 98.96 का है। एबीबी नंबर 2 पे है, आप देख सकते हो इसकी जो प्राइस है 6680 की है और इसका पी रेशियो अगर आप देखेंगे तो 83.87 का है। सीजी पावर इंडस्ट्रीज जिसकी प्राइस 695 की है और इसका पी रेशियो अगर आप देखें तो 84.81 के आसपास है। और उसके बाद आप देखेंगे भेल जिसकी प्राइस 223 की है लेकिन पी रेशियो 175 का है। सुजलॉन एनर्जी जिसकी पी रेशियो 77.84 है और प्राइस 56 के आसपास है। और हिताची एनर्जी जिसकी प्राइस 11,782 की और पी रेशियो इसका 250 का है। तो इस लिस्ट में आपको जो सबसे सस्ता शेयर दिखाई देगा तो वो सुजलॉन एनर्जी है। फिलहाल सुजलॉन एनर्जी का पी रेशियो सबसे कम है। उसके बाद आपको एबीबी दिखाई देगा, तीसरे नंबर पे waaree energies है। तो ये देख सकते हो कि waaree energies भी सस्ता है पी शेयर, लेकिन इससे सस्ता सुजलॉन है।
लेकिन हिटाची 250 का पी रेशियो है और उसकी प्राइस 11,000 के आसपास। तो स्टॉक जब दौड़ते हैं तो इस तरह से प्राइस बढ़ सक बढ़ते हुए काफ़ी ऊपर चली जाती है और पी रेशियो भी बढ़ जाता है। तो स्टॉक बेहतर होता है जब कंपनी का कामकाज अच्छा होता है। तो कोई चिंता की बात नहीं, एक मौका अच्छा है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.